दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम Desh Rojana यूट्यूब मंच पर एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, लगभग महीने भर चली हरियाणा चुनावों की हलचल आज अंतिम पड़ाव पर पहुंच गई और चुनाव प्रचार भी समाप्त हो गया। जो इसमें जो खास बात रही कि भाजपा के आला नेता हरियाणा के चुनाव में पहुंचे, जिनमें प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और उनके लगभग जितने भी प्रदेशों में मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने भी हरियाणा में भाजपा के उम्मीदवार उम्मीदवारों को जिताने के लिए अपील की, जनसभाएं की और पूरी ताकत झोंक दी। जबकि दूसरी तरफ congress के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी, राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे जी और जितने भी बड़े नेता हैं, चाहे कुमारी शैलजा हैं, चाहे सुरजेवाला जी हैं, यानी हरि, हरियाणा के जितने नेता थे या बाहर के भी कई नेता चुनाव प्रचार के लिए आए। लेकिन इसमें जो एक खास बात रही वो जो मुझे लगी और कि राहुल गांधी, प्रियंका गांधी आदि ने जिस तरीके से भाजपा की बेल्ट में जी टी रोड पर और जो गढ़ बताए जाते हैं भाजपा के, चाहे गुड़गांव वगैरह, उस क्षेत्रों में जो अपनी यात्रा निकाली, उससे लोग मतलब राजनीतिक पंडित बता रहे हैं कि ऐसा लगता है कि जो संभावनाएं थी भाजपा की, उनको उन्होंने बहुत कमतर कर दिया। यानी इस यात्रा में congress को बहुत लाभ मिलने की बात कही जा रही है। लेकिन इस बीच एक और घटना घटी। congress के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और सिरसा के सांसद रहे ashok tanwar जी, जो पिछला लोकसभा का चुनाव सिरसा से भाजपा के टिकट पर लड़े थे, आज उन्होंने भी राहुल गांधी के सामने उनकी जनसभा में वापसी कर ली। तो इस मुद्दे पर आज हम फिर अपने राजनीतिक विश्लेषक और हरियाणा के पूर्व वरिष्ठ अधिकारी सुरजेवाला जी से इसके बारे में जानना चाहेंगे कि वो किस तरीके से इस सारी घटनाओं को देख रहे हैं।
जी, आपने कहा कि हरियाणा का जो चुनाव था उसमें दोनों मुख्य पार्टी भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री से लेकर रक्षा मंत्री, गृह मंत्री, राष्ट्रीय उनके अध्यक्ष और दूसरे प्रदेशों के मुख्यमंत्री, लगभग सभी वो उनके प्रचार में आए। दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी के भी अध्यक्ष माननीय Kharge ji, leader of opposition Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi और दूसरे अन्य नेता वो अपने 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 पार्टी के प्रचार में उन्होंने,
पूर्व मुख्यमंत्री हुड्डा जी,
वो हरियाणा के हैं जो स्टार प्रचारक हैं उसमें सभी लोग उसमें शामिल हैं, तो वो हरियाणा के नेता हैं, वो सभी ने अपना अपना योगदान दिया।
जी जी जी, दीपेंद्र हुड्डा, हाँ ठीक है जी।
तो अब हर तरह से जो है पार्टी के जो नेता थे उन्होंने अपना पूरा योगदान दिया है और उन्होंने पूरा समय दिया है।
हम्म
आज दो दिन से राहुल गांधी जी का जो है यात्रा, पहले भारत जोड़ो यात्रा थी, अब वो चुनावी प्रचार के तौर पर उनका जो सभाएं भी वो कर रहे हैं और यात्रा भी कर रहे हैं। तो उन्होंने लगभग हरियाणा का काफ़ी क्षेत्र को जो है ना कवर किया है।
हम्म
तो इससे पार्टी को मजबूती मिलती है। भाजपा के जो शीर्ष नेता आए उन्होंने अपने पार्टी के लिए पूरा वो दिया, कांग्रेस के नेताओं ने अपनी पार्टी के लिए दिया। राहुल गांधी की सभाओं का एक विशेष जो इम्पैक्ट नजर आया, उसमें लोगों के साथ जो जुड़ाव नजर आ रहा है वो थोड़ा सा अनूठा है।
हम्म
प्रधानमंत्री जी आए, बड़ी स्टेज लगी, दूर से उन्होंने हाथ हिलाया, लोगों को अभिवादन किया।
हाँ, जनता उनके करीब भी नहीं पहुंच सकती,
हाँ, राहुल जी का ये रहा, हाँ राहुल जी का ये रहा कि वो जनता के बीच भी गए, जनता से हाथ भी मिलाया, लोगों से मिले भी, और इस तरह का जो है ना वो लोगों को एक अपनापन से, एक बॉन्डिंग जिसको कहते हैं, वो एक खिंचाव जिसको कहते हैं, वो कुछ नजर आया है, जिसका बेनिफिट निसंदेह कांग्रेस को मिलेगा।
छू नहीं सकती। बिल्कुल बिल्कुल, इस तरीके की घटनाओं से।
एक पिछले दिनों चल रहा था कि कांग्रेस के नेताओं में एकजुटता नहीं है, तो राहुल जी के आने से ये भी हुआ। सबसे पहले सभा हुई असम में, राहुल जी पहुंचे वहां, करीब करीब जितने भी हरियाणा प्रांत के जो मुख्य नेता थे उस स्टेज के ऊपर सब थे, और जैसा स्टेज पे एक वो अभिवादन स्वीकार करते हैं हाथ में हाथ डालकर, वो सभी ने जब किया तो उसमें कुमारी सैलजा बड़ी नेता है, भूपेंद्र हुड्डा जी, लोगों ने उस पर चुटकी भी ली।
हम्म जी। हम्म।
कि राहुल जी ने दोनों के हाथ मिलवा दिए।
जी।
अच्छी बात है अगर उनकी प्रेजेंस में सब इकट्ठा होता है और इस तरह का
हम्म वो मतलब हरियाणा की राजनीति में और congress उसमें एक मतलब एक खास मोमेंट थी वो।
ये एक अच्छा संदेश जाता है। नहीं, एक बढ़िया संदेश, मैं कहता हूं ये एक बहुत बढ़िया संदेश जाता है इस बात का। वो हुआ इनके आगमन से और फिर सब अपने अपने क्षेत्रों में जुटे और उन्होंने काम किया। आज एक और घटना का आपने जिक्र किया, यूथ congress के अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष और जो सिरसा से सांसद रहे ashok tanwar जी, वो उन्होंने अपने घर वापसी की।
राष्ट्रीय अध्यक्ष। हम्म
निसंदेह पार्टी को एक मजबूती मिलेगी, नहीं एक पार्टी को मजबूती मिलेगी।
इसका भी इम्पैक्ट पड़ेगा।
सबसे बड़ा संदेश तो ये है कि जब इस तरह के बड़े नेता अपने पार्टी के अंदर शामिल होते हैं तो एक क्लियर कट मैसेज जाता है कि सत्ता, वो पार्टी सत्ता के नज़दीक है या वो सरकार बनाने के जा रही है। तो आज जो हवा इस वक्त congress के पक्ष में है वो इस घटना से तो और साबित हो गई है।
या इसको दूसरे शब्दों में सुरजेवाला जी ऐसे भी कह सकते हैं कि जितने भी आकलन हमारे रहे हैं या जितनी भी हमने राजनीतिक चर्चा की है, तो उसमें ये खास बात देखी गई है कि जो दलित समुदाय जो बीस बाईस परसेंट हरियाणा में है, जो बहुत बड़ी संख्या में भाजपा के साथ चला गया था, वो वापस congress की तरफ आ गया।
जी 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 देखिए, लोकसभा के चुनाव में या उसके बाद निरंतर जो दलित समाज है वो congress का वोट बैंक होता था।
हमने पिछली जी
जैसे ही देश आजाद हुआ उसके बाद एकजुट congress ने भी इस समाज के बारे में सोचा और इसको जोड़ा और ये लोग भी congress के पक्ष में खड़े रहे। और एक वक्त ऐसा आया कि क्षेत्रीय पार्टियां बनती रही और ये सभी लोग बिछड़ते गए कुछ कुछ, लेकिन आज पिछले लोकसभा चुनाव से उत्तर प्रदेश के चुनाव में एक साफ झलक दिखाई दी कि ये समाज मुड़ congress की तरफ इन्हें हाथ बढ़ाया है।
हम्म हम्म और
और आज वो ashok tanwar जी का भी यही संदेश जाता है, वो इस पार्टी के अंदर उनका शामिल होना, वो उस समाज के एक बहुत बड़े नेता हैं।
बिल्कुल प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, यूथ के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, और उन्होंने पूरे हरियाणा में साइकिल से या उससे या यात्रा करके, हाँ।
तो तो हाँ वही कह रहा हूं ना, उनका तो उनका यहाँ आना लाभकारी है। आप संक्षिप्त में बात सुनिए, उनका पार्टी को निश्चित तौर पर लाभ पहुंचेगा और ये हित में है पार्टी के। That's all. हम इसको यहीं पर।
तो दोस्तों, इसमें जो सुरजेवाला जी ने जो जोर डाला कि ashok tanwar जी जो congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष, यूथ congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, सिरसा के सांसद रहे हैं और हरियाणा के भी प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, और उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए congress से एक बड़ी संख्या में यूथ को और उन तबकों को जोड़ा था जो congress से छिटक गए थे।
यूथ congress हरियाणा प्रांत।
अब वो फिर congress में आ गए, उन्होंने घर वापसी कर ली है। तो इससे ये मैसेज और जाएगा कि जो दलित समाज अड़सठ परसेंट जुड़ा था लोकसभा चुनावों में, अब वो संख्या और भी ये बढ़ जाएगी। या आप ये कह सकते हैं कि हरियाणा में तो दलित समाज अस्सी नब्बे परसेंट तक इस माहौल में congress के साथ दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, ashok tanwar जी के आने से निश्चित तौर पर भाजपा को बड़ा झटका लगा है और इसका जो थोड़ी बहुत उम्मीदें थी ashok tanwar के रहते हुए कि उन्हें दलित वोटें मिल सकती हैं, उस पर भी तुषारापात हो गया है। और ashok tanwar के आने से congress भी मजबूत हुई है, दलितों का भी झुकाव उनकी तरफ बढ़ा है और इसका जो हमने आकलन दिया था, आने वाले चुनाव जब नतीजे होंगे तो ashok tanwar के congress में लौटने का भी उसमें बहुत सहयोग माना जाएगा।
धन्यवाद
तो ये था हमारा आज का कार्यक्रम। देवेंद्र सुरजेवाला जी, आपने बहुत अच्छे तरीके से ashok tanwar के आने का, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, खड़गे जी, उनकी जो यात्राएं रही और उन्होंने जो congress की जनसभाओं को संबोधित किया, उन सब पर गहराई से बहुत अच्छे तरीके से प्रकाश डाला।
जी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का कार्यक्रम। देखते रहिए Desh Rojana. जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।